नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कलयुग में पहली बार नव वर्ष 2021 में कन्या राशि वाले जातकों के लिए जाने कब मिलेगा गाड़ी, घर, संपत्ति। जी हां दोस्तों, और शनि 30 सालों बाद यानी कि हो रहे हैं मेहरबान। कन्या राशि वाले जातकों पर शनि हो रहे हैं 30 सालों के बाद मेहरबान। जी हां दोस्तों, दोस्तों हमारे इस चैनल पर कन्या राशि वाले जातकों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कन्या राशि का साल 2021 का वार्षिक राशिफल, यानी साल 2021 में जनवरी से लेकर दिसंबर तक कैसी स्थितियों का निर्माण कन्या राशि वाले जातकों के जीवन में रहने वाला है। इस वीडियो में बताएंगे। यह वीडियो कन्या राशि के लिए है और यह राशिफल चंद्र राशि पर यानी कि आपके राशि से चंद्र राशि पर आधारित है। इस राशिफल को हमने कई भागों में बांटा है ताकि हमें समझने में यानी कि आसानी हो सके। हम सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पक्षों के बारे में साल 2021 की जानकारी आपको देने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, वर्ष की शुरुआत के पूर्व ही हमें पता चल जाए कि वर्ष हमारे लिए कैसा रहने वाला है, तो हम उसके पूर्व ही हम अपने आप को व्यवस्थित कर सकते हैं या प्लानिंग करके वर्ष के सभी महीनों में सर्वश्रेष्ठ स्थितियों का निर्माण कर सकते हैं और सभी महीनों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन भी कर सकें। इससे हमारा चहुमुखी विकास भी होगा। राशिफल बताने से पूर्व हम आपको बताएंगे कि हम सभी विषयों पर बात करेंगे कन्या राशि वाले जातकों के लिए। कन्या राशि वाले जातकों को हम बताएंगे कि आपके यानी कि लव लाइफ कैसे रहेगी, आपका बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा, आपका करियर कैसा रहेगा, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, कन्या राशि वाले जातकों आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा और आपकी शिक्षा एजुकेशन संबंधी कैसा रहेगा। कन्या राशि के कुछ खास उपाय भी हम आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे, जो आपको इस दौरान कन्या राशि की कुछ कमियों के बारे में भी हम आपको बताएंगे। और सबसे पहले यह जान लेते हैं कि तमाम ग्रह स्थितियों के बारे में कि कैसे रहने वाले हैं, किन किन ग्रहों का गोचर होने जा रहा है साल 2021 में। लेकिन उससे पूर्व हम कन्या राशि के कुछ परिचय आपको दे देते हैं कि कन्या राशि वाले जातक कैसे होते हैं, इनकी दिनचर्या कैसी होती है, ये कैसे स्वभाव के होते हैं, कन्या राशि वाले जातकों के व्यक्तिगत जीवन में क्या खूबियां होती हैं, ये हम आपको पहले बता दें। तो देखिए दोस्तों, आपको जानकारी देते हैं कि देखिए बुध जो है इनके राशि के अधिपति यानी स्वामी हैं। बुध कन्या राशि के स्वामी हैं और बुध को वाणिज्य यानी व्यापार और बुद्धि और वाणी एवं व्यापार का कारक माना जाता है। इसलिए इन जातकों में वाणी की प्रधानता होती है, व्यापार करने की क्षमता होती है, बोलने में काफी मधुर होते हैं और तार्किक क्षमता वाले भी होते हैं, क्योंकि तार्किक क्षमता काफी बेहतर होती है, तर्क वितर्क करने में बहुत आगे होते हैं, मेहनती होते हैं, धैर्यशील होते हैं और किसी भी काम को सही समय पर यानी कि पूरा करने वाले होते हैं।
कन्या राशि वाले जातक साहसी होते हैं, धैर्यशील होते हैं और लोगों की मदद करने वाले होते हैं और यानी किसी भी समय अपने आप को संयम भी रखने वाले होते हैं, अपने लक्ष्य को हासिल करने वा, करने वाले होते हैं। जीवन में किसी भी परिस्थितियों से डरने वाले नहीं होते हैं, प्रतिकूल परिस्थितियों से गुजरने का पूरा प्रयास करते हैं। जीवन में यदि परिवर्तन होता है तो उससे घबराते नहीं हैं और प्रतिकूल स्थितियों से भी नहीं घबराते। इनको गुस्सा तो आता है, तीव्र आता है, लेकिन गुस्से पर कंट्रोल करना भी इनको आता है। ये शांत स्वभाव के भी होते हैं और अपने जीवन साथी को बहुत ज्यादा मानने वाले, लव पार्टनर वाले भी होते हैं। अचानक किसी बात पर ये यानी कि थोड़ा बहुत क्रोध भी कर लेते हैं, अचानक इनको क्रोध आ जाता है, गुस्सा आ जाता है, लेकिन केयरिंग नेचर के भी होते हैं। कन्या राशि वाले जातकों के प्रेम जीवन में काफी समय यानी कि समर्पण इनके अंदर होता है। भावुक तो होते हैं, लेकिन फिर भी यानी सामने वाले व्यक्ति की बात को जल्दी से दिल पर लगा भी लेते हैं और दूसरों का मदद करने वाले यानी हेल्प करने वाले सदैव आगे रहते हैं और आर्थिक रूप से भी मदद करते हैं, मेहनत के रूप में भी मदद करते हैं, शारीरिक तौर पर भी मदद करते हैं। कन्या राशि के बारे में वीडियो के अंत में हम आपको कुछ कमियों के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, इस वर्ष जो है दोस्तों, अगर ग्रह गोचर की बात की जाए तो सूर्यदेव बारह राशियों में भ्रमण करेंगे। चूंकि सूर्यदेव एक राशि में एक माह ही भ्रमण करते हैं, गोचर करते हैं। दोस्तों, इस वर्ष मंगल जो कि जमीन, प्रॉपर्टी, भूमि के कारक माने जाते हैं, आठ राशियों में भ्रमण करेंगे। मेष राशि से लेकर वृश्चिक राशि तक, अपनी स्वयं की राशि तक गोचर करेंगे। और शनि जो कि यहाँ पर न्याय के कारक माने जाते हैं, शनि पूरे वर्ष अपनी राशि मकर राशि में रहेंगे, लेकिन 23 मई 2021 को शनिदेव वक्री उल्टी चाल चलना प्रारंभ कर देंगे और फिर एक बार ग्यारह अक्टूबर को मार्गी हो जाएंगे। तो देवगुरु बृहस्पति की बात की जाए, जो धन के कारक एवं ज्ञान के कारक माने जाते हैं, तो 5 अप्रैल तक तो ये शनि के साथ नीच भंग राजयोग का निर्माण करेंगे, जो कि कन्या राशि वाले जातकों आपको यहाँ पर बहुत लाभ देने वाले हैं। तीस सालों के बाद अपने राशि पे यानी मकर राशि पे आए हैं, जनवरी में भी आ गए थे 2020 में, तो यहाँ पर काफी ज्यादा शनिदेव का यानी कि आशीर्वाद भी कन्या राशि वाले जातकों को मिलने वाला है। और 6 अप्रैल 2021 को कुंभ राशि में यानी कि देवगुरु बृहस्पति गोचर करेंगे और 20 जून 2021 को कुंभ राशि में एक बार वक्री होंगे और अपनी फिर से एक बार मकर राशि नीच की राशि में आ जाएंगे। इस पूरे वर्ष अगर हम राहु की बात करें तो राहु वृषभ राशि में, वृश्चिक राशि में केतु रहने वाला है। अब आपके राशि में हम अगर बात करें कि कैसी परिस्थितियां बनी हुई है, तो कुछ ग्रह जो यानी कि महत्वपूर्ण है, अगर उनकी बात की जाए तो गुरु और शनि आपके राशि से पंचम भाव पे गोचर कर रहे हैं। पंचम भाव होता है हमारे प्रेम संबंधों का, शिक्षा का होता है। 6 अप्रैल 2021 तो को देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि पंचम राशि यानी मकर में रहेंगे, फिर कुंभ राशि आपके छठे भाव में गोचर करेंगे। इन तमाम ग्रह गोचर के आधार पर अगर हम कहा जाए हमारे द्वारा तो देखिए वर्ष की शुरुआत में अगर कहा जाए तो जीवन में करियर को व्यवसायिक जीवन के लिहाज से बहुत ही अच्छी स्थितियों का निर्माण होने जा रहा है। यानी कि कन्या राशि वाले जातकों के लिए यह वर्ष 2021 के लिए कन्या राशि वाले जातकों के लिए ऐतिहासिक बनने वाला है और 30 वर्षों के बाद शनिदेव की भी कृपा होने वाली है और कलयुग में पहली बार नौ वर्ष 2021 में गाड़ी, घर, संपत्ति अर्जित करते नजर आएंगे। वर्ष की शुरुआत बहुत ही शानदार रहने वाली है क्योंकि शुभ ग्रहों का प्रभाव आपके ऊपर रहने वाला है। इससे आपका मनोबल काफी ज्यादा बढ़ेगा। बृहस्पति का भी नवम दृष्टि आपके लग्न पे हो रही है कन्या राशि पर। साल की शुरुआत जनवरी से लेकर आपका प्रदर्शन काफी गजब का रहेगा और अप्रैल तक शुभ प्रभाव होने से करियर की दिशा से बेहतर संभावनाओं का निर्माण आप कर सकते हैं, नजर आएंगे, जो कि आपका प्रदर्शन काफिले काबिले तारीफ रहेगा, काफी श्रेष्ठ होगा। इस वर्ष आपको कई प्रकार के आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। समाज एवं परिवार में व्यापार में सफलता हासिल होती नजर आएगी। साथ में जो कन्या राशि वाले जातक यदि पूर्व में आपने किसी कार्य की प्लानिंग की थी, योजनाएं बनाई थी, तो उन योजनाओं में 2021 में क्रियान्वित करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत श्रेष्ठ समय अति उत्तम कहा जा सकता है। बिल्कुल अप्रैल तक प्रारंभ कर सकते हैं। अप्रैल और सितंबर तक विदेश जाने का योग बनेगा, विदेश से धन लाभ अर्जित करेंगे, विदेश से जुड़ सकते हैं, तो वहां से आपको अच्छा खासा धन लाभ होगा और स्टूडेंट के लिए भी बहुत अच्छा कहा जा सकता है। तो यहाँ पर ग्रहों की अनुकूल स्थिति के कारण कन्या राशि वाले जातकों को पूरे वर्ष तक अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। यहाँ पर एक विशेष रूप से कहा जाए तो ध्यान देकर चलने की आवश्यकता होगी। अजनबी व्यक्तियों पर भरोसा बिल्कुल ना करें, नहीं तो धोखा हो सकता है, से चाहे सहकर्मियों के साथ हो और अपने पारिवारिक जीवन के साथ, यानी दोनों के साथ आपको वाणी पर नियंत्रण बनाए रखना है। देखिए, अजनबी के साथ भरोसा नहीं करना है और अपने सहकर्मियों के साथ जो आपके स्टाफ के लोग हैं और अपने पारिवारिक सदस्यों के साथ, यानी कि इन दोनों के साथ स्थितियों में अच्छे से ध्यान देना होगा, वाणी का अच्छे से इस्तेमाल करना होगा। आर्थिक लिहाज से अगर कहा जाए तो वर्ष 2021 आर्थिक स्थिति में के मामले में काफी अच्छा रहेगा, क्योंकि वर्ष की शुरुआत में मंगल ग्रह की विशेष कृपा आपके ऊपर रहने वाली है कन्या राशि वाले जातकों के लिए, जिससे कि आप गुप्त धन प्राप्त होते हुए आपको नजर आएगा, पैतृक संपत्ति प्राप्ति होती नजर आएगी और साथ में आर्थिक जीवन में अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे और प्रसन्नता दिखाई देने लगेगी आपको और मिलेगी। इस समय आप यानी कि अक्टूबर नवंबर तक में आप गाड़ी का सुख प्राप्त करेंगे, गाड़ी खरीद सकते हैं। साथ ही साथ आपका घर का सपना जून और जुलाई तक में होगा, घर का सपना पूरा होता होगा और यहाँ पर संपत्ति अर्जित करेंगे नवंबर तक में, अच्छी खासी संपत्ति, आकस्मिक धन का लाभ होगा, लॉटरी सट्टा से भी हो सकता है। भवन वाहन खरीदने के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं और ये योजनाएं आपकी कारगर साबित होगी। इस अवधि में आपका धन भाव काफी मजबूत है तो धन आगमन होंगे और धन आने से आप गाड़ी, घर, संपत्ति यानी कि इन चीजों में अच्छा खासा इजाफा करेंगे, धन की प्राप्ति होगी। यहाँ पर एक विशेष बात का ध्यान यानी कि देकर चलने की आवश्यकता है कि अप्रैल से सितंबर तक आपके खर्च ज्यादा बढ़ेंगे। यह खर्च यानी कि हॉस्पिटलाइज हो सकते हैं, आपके स्वास्थ्य में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, आपके घर में किसी व्यक्ति के प्रॉब्लम आ सकती है, आपके पिताजी के स्वास्थ्य में, आपके माताजी के स्वास्थ्य में या जीवन साथी के, तो हॉस्पिटलाइज में थोड़ा खर्च दिख रहे हैं, इसलिए यहाँ पर आपको ध्यान देकर चलने की आवश्यकता होगी। यहाँ पर अत्यधिक आपका खर्च होगा, आप सुख सुविधाओं के लिए काफी खर्च करते दिखाई देंगे, इसलिए आर्थिक तंगी से नुकसान ना उठाना पड़े, आपको बचना होगा। आपको इस समय यानी कि आर्थिक जीवन में चल रही परेशानियों से आपको संभलने की आवश्यकता होगी। वैसे तो तमाम ग्रह गोचरों के अनुसार धन आगमन की संभावनाएं पूरे वर्ष तक बनी रहेगी। शिक्षा के लिहाज से अगर कहा जाए तो यह वर्ष काफी श्रेष्ठ है। स्टूडेंट के लिहाज से कहा जाए तो गुरु शनि का पूर्ण आशीर्वाद बना हुआ है और शनि जी का 30 साल के बाद आपके ऊपर मेहरबान हो रहे हैं और आपको धन से माला माल करने जा रहे हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए। शनि को एक ऐसा ग्रह माना गया है कि शनि मेहनत के अनुसार फल भी देते हैं, कर्म फल प्रदाता कहे गए हैं। इसलिए ऐसे जातक जो शिक्षा के प्रयासरत हैं, निरंतर मेहनत कर रहे हैं, उन्हें बहुत बड़ी सफलता हासिल हो सकती है। पूरा वर्ष आपके लिए श्रेष्ठ है। मेहनत के बल पर आप जीवन में बड़े से बड़ा लक्ष्य हासिल कर सकते हैं। इस अवधि में टेक्नोलॉजी, वकालत, इंफॉर्मेशन साथ में मेडिकल क्षेत्र में जाकर जुड़े हुए हैं तो उनको अच्छा खासा लाभ दिखाई देगा। और आपको जो रुचि है गायन, बंधन, नृत्य, संगीत, साहित्य, नाच गाने में, तो यहाँ पर अच्छा खासा लाभ होगा, होगा और इन क्षेत्रों में कामयाबी मिलेगी। पारिवारिक जीवन के लिहाज से कहा जाए तो इस समय परिवार में पूरा वर्ष काफी श्रेष्ठ रहने वाला है। परिवार के सदस्यों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। किसी भी प्रकार के ज्यादा खराब स्थितियों का पूरे वर्ष नहीं निर्माण होगा। अप्रैल में थोड़ा आपको सावधान रह, रहने की जरूरत है और साथ ही जनवरी, फरवरी, मई, जून आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। वर्ष का अंतिम महीना नवंबर और आपका नवंबर का महीना तो बहुत ही अच्छा रहेगा। जीवन के लिहाज से अगर बात की जाए पारिवारिक जीवन तो सावधानी पूर्वक चलने की आवश्यकता है। हालांकि प्रेम संबंधों में मधुरता बरकरार रहेगी। वैवाहिक जीवन आपका शानदार रहने वाला है। कन्या राशि के जो लोग प्रेम जीवन में यानी कि अभी तक परेशानियों का सामना कर रहे थे उसमें सफलता मिलेगी। और क्योंकि दोस्तों पंचम भाव में पाप ग्रह के प्रभाव से थोड़ा वाद विवाद तो बन सकता है, थोड़ी बहुत अनबन हो सकती है, क्योंकि पंचम भाव में पाप ग्रह हैं और पंचम भाव प्रेम संबंध का होता है, इसलिए प्रेम जीवन के लिहाज से विशेष रूप से ध्यान देना होगा आपको। थोड़ा भी आपको ढिलवाई नहीं करनी है। वैवाहिक जीवन की बात की जाए तो वर्ष काफी श्रेष्ठ रहेगा। इस अवधि में आप वैवाहिक जीवन में जो जातक पूर्व में जुड़े हैं और तनाव का सामना करने जा रहे थे उन्हें अब राहत मिलेगी। जीवन साथी के साथ अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा और दाम्पत्य जीवन में जो जातक जुड़े हुए हैं उन्हें अच्छा खासा लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन में संतान की प्राप्ति होगी और इस वर्ष में मन में काफी ज्यादा उत्सुकता और प्रसन्नता देखने को मिलेगी। आपके घर में एक नन्हे से मेहमान का आगमन होगा। सबसे अच्छा महीना आपके लिए कहा जाए तो जुलाई, अगस्त और सितंबर का महीना आपके लिए बहुत लाभकारी और श्रेष्ठ रहने वाला है। खासकर आपको अक्टूबर का महीना आपके लिए काफी श्रेष्ठ रहेगा। स्वास्थ्य की बात की जाए तो स्वास्थ्य के लिहाज से अगर ये समय अवधि में आपके मधुमेह मूत्र मार्ग में समस्या उत्पन्न हो सकती है, मस्तिष्क में पेट से संबंधित समस्याएं हो सकती है, सर में दर्द हो सकता है, चोट चपेट लगने की संभावनाएं बन सकती है। तो वाहन का सावधानी पूर्वक आप इस्तेमाल करें। इस पूरे वर्ष आपके लिए काफी श्रेष्ठ रहने वाला, ज्यादा चिंताजनक स्थितियां नहीं है। यदि योगाभ्यास का अपने दिनचर्या में रूटीन में शामिल करते हैं, योगाभ्यास प्राणायाम करते हैं तो कन्या राशि वाले जातकों आपका स्वास्थ्य पूर्ण रूप से ठीक रहेगा। लेकिन ग्रहों के अनुसार आपको यह सलाह दी जाती है कि यदि आप लापरवाही करेंगे तो यह समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। सेहत का अच्छे से ध्यान नहीं देंगे तो मानसिक रूप से भी समस्या उत्पन्न हो सकती है। वाणी और क्रोध पर नियंत्रण रखकर चलना चाहिए, तो आलस पर नियंत्रण आप जरूर रखें तो आपको अच्छा होगा। तो दाम्पत्य जीवन लव लाइफ भी बेहतरीन है और आपके पढ़ाई के मामले में अच्छे हैं, आपको स्वास्थ्य भी ध्यान देना होगा। व्यापार में धन में आपको आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा, गुप्त धन की प्राप्ति होगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा और नई प्लानिंग करेंगे, व्यापार को एक नई दिशा देंगे। व्यापार में आप यानी दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते नजर आएंगे। पहले जो 2020 में जो आपने नुकसान झेला, जो मंदी का दौर झेला, उसकी भरपाई 2021 में आप कन्या राशि वाले जात को करेंगे। कैरियर नौकरी में पद, पद प्रमोशन और अच्छे योग बन रहे हैं, आपको आपका रुका हुआ प्रमोशन पूरा होगा, ट्रांसफर के योग बन रहे हैं, साथ ही साथ बॉस से अच्छी जमेगी और बॉस से तालमेल बेहतर बना के चलेंगे तो कैरियर नौकरी में बहुत अच्छे यानी आपको योग दिखाई दे रहे हैं। और दूसरी कंपनी में आपको यानी ऑफर आ सकते हैं, सैलरी वृद्धि की योग है। अगर आपको दूसरी कंपनी में सैलरी वृद्धि देख रही है तो आप जा भी सकते हैं। तो ये था कन्या राशि वाले जातकों के लिए यानी कि वार्षिक 2021 का राशिफल। दोस्तों कलयुग में पहली बार नौ वर्ष 2021 में कन्या राशि वाले जातकों के लिए यानी कि काफी ज्यादा शुभ और फलदायी रहने वाला है और शनिदेव का विशेष रूप से कृपा होने वाला है। उपाय के तौर पे बात करें तो आप चिड़ियों को दाना खिलाएं, गणेश भगवान को दूर्वा की माला पहनाएं, सह विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करें और आप गरीबों को दान करें। हो सके तो सूर्यदेव को एक लोटा जल दें और आपको यानी कि हरी घास गाय को खिलाना है। साथ ही साथ आप यथा योग्य कम से कम बुधवार के दिन आप यथा योग्य अन्न का दान करें, मूंग की दाल या मूंग का जरूर दान किया करें, इससे बहुत लाभ होगा। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय।